समोस के पाइथागोरस एक प्राचीन युनानी दार्शनिक और गणित अग्य थे जो गणित में पाइथागोरस प्रमेय के लिए जाने जाते हैं। उनके विचारों और शिक्षाओं का गणित संगीत और दर्शन सहित विभिन क्षेत्रों पर गहरा प्रभाव पड़ा है। इस पोस्ट का उद्देश्य सरल भाषा और संबंदित भारतिय वुदाहरनों का उप्योग करके पाइथागोरस के जीवन उनके योगदान और उनकी प्रासंगिक्ता को समझाना है। अपने प्रारंबिक जीवन में पाइथागोरस का जन पांच साथ शुन्य बीसी के आसपास एजन सागर में समोस्ट वीप पर हुआ था। छोटी उम्र से ही उन्होंने सीखने में गहरी रुची दिखाए और ज्ञान प्राप्त करने के लिए बड़े पैमाने पर यात्राएं की। उन्होंने मिस्र और बैबिलोनिया का दौरा किया। जहां उन्होंने गनित, खगोल, विज्ञान और ब्रह्मान्ट के रहस्यों के बारे में सीखा। पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस का सबसे प्रसिद्ध योगदान पाइथागोरस प्रमेय है, ये ज्यामिती का एक मौलिक सिध्धान्त है जो बताता है, जोड इक्वल्स, ये प्रमेय समकोन त्रिबुजों पर लागू होता है, जहां सी कर्ण की लंबाई, समकोन के विपरीत भुजा है और और भी अन्य दो भुजाओं की लंबाई हैं। उदाहरण, भारतिय संस्कृती में पाइथागोरस प्रमेय को अक्सर वैदिक गनित के संदर्ब में देखा जाता है। उदाहरण के लिए प्राचीन भारतिय गनितग्य बौधायन ने 800-2002 के आसपास सुलबा सूत्र में एक समान अवधारणा का उलेख किया था। जो पाइथागोरस से पहले की है। ये प्रमेय की सार्वभौमिक्ता और प्राचीन जणों को प्रदर्शित करता है। निर्मान में उदाहरण, मंदेर या घर बनाते समय समकोन सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है। पाइथागोरस प्रमेय का उप्योग करके, कोई एक तरफ तीन इकाई, दूसरी तरफ चार इकाई माप सकता है। और यदि इन दो बिंदूओं के बीच की दूरी पाँच एकाई है, एक तीन, चार, पाँच त्रिकोन बनाते हुए, तो पहली दो बुजाओं के बीच का कोन है, एक पूर्ण समकोन। पाइथागोरस वाद, पाइथागोरस ने एक धार में कांदोलन की स्थापना की, जिसे पाइथागोरस वाद के नाम से जाना जाता है। ये समूह एक संरचिक जीवन शैली का पालन करता था, और आत्मा की अमरता और पुनरजन में विश्वास करता था। उन्होंने दुनिया को समझने में गणित और संख्याओं के महत्व पर भी जोर दिया। पाइथागोरस की प्रमुक मान्यताएं एक, गणित हर चीज का आधार है। पाइथागोरस का मानना था कि संख्याओं और उनके रिष्टे सभी चीजों का सार थे। दो, सामन जस्य और अनुपात। उन्होंने सामन जस्य पूर्म ध्वनी उत्पन करने के लिए संगीत सामन जस्य और तारों की लंबाई के बीच संबंधों का अध्याण किया। तीन, आत्माओं का स्थाना अंतरण। वे पुनरजन्म के चक्र में विश्वास करते थे और आत्मा का विभिन रूपों में पुनरजन्म हो सकता है। संगीत में योगदान, पाइथा गोरस ने संख्याओं और संगीत नोट्स के बीच महत्व पूर्म संबंधों की खोज की। उन्होंने पाया कि तारों को विशिष्ट अनुपात में कमपन करके सामंज स्यपूर्ण ध्वनियां उत्पन की जा सकती है। उदाहरन के लिए दूसरे से दोगुनी लंबाई वाली एक स्ट्रिंग एक सब तक कम ध्वनी उत्पन करेगी। भारतिय कनेक्शन भारत में, शास्त्रिय संगीत में, शृती की अवधारना, जो ध्वनी के सबसे छोटे अंतराल को संदर्वित करती हैं जिसे मानव कान समझ सकते हैं। संगीत अंतराल के पायथागोरस अन्वेशन के समान है। भारतिय शास्त्रिय संगीत में सब तक या साथ स्वर पाइथागोरस द्वारा खोजे गए सामंजस्य और अनुपात के विचार से मेल खाते हैं। खगोल विज्ञान में योगदान। पाइथागोरस ने खगोल विज्ञान में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। उनका मानना था कि पृत्वी गोलाकार है और ब्रह गोलाकार कक्षाओं में गूंते हैं। इन विचारों ने बाद की खगोलिय खोजों की नीव रखी। भारतिय कनेक्षन आर्यभट और ब्रमह गुप्त जैसे प्राचीन भारतिय खगोल विदो ने भी आकाशिय पिंडों की गतेविदियों का अध्ययन किया था। प्रित्वी के घूर्नन पर आर्यभट का कार्य और तारों की सपष्ट गती के साथ इसका संबंध पाइथागोरस के विचार के साथ समानता दर्शाता है। दर्शन शास्त्र पर प्रभाव, पाइथा गोरस के विचारों ने प्लेटो और अरस्तु सहित बाद के दार्शनिकों को बहुत प्रभावित किया। गोले के सामन जस्य की उनकी अवधारणा ने सुझाव दिया कि आकाशिय पिंडों की गती गणितिय अनुपातों द्वारा नियंत्रित होती है। जिसने बदले में गणितिय सिद्धानतों द्वारा आदेशित ब्रम्हांट के प्लेटों के विचार को प्रभावित किया। भारतिय दार्शनिक संबंद, भारतिय दर्शन, विशेश रूप से उपनिशदों में, एक सार्वभोमिक व्यवस्था, आर्टिये, और सभी चीजों के अंतर संबंद के विचार की खोज करता है, जो ब्रम्हांट की सद्भाव और एक्ता में पाइथागोरस के विश्वा की आधार्शिला बनी हुई है, दो, संगीत, संगीत सामंजस्य में उनकी खोजे संगीत सिध्धान्त में मूलभूत हैं, तीन, दर्शन, संख्याओं और ब्रम्हांट के बारे में उनके विचारों ने पश्चिमी दार्शनिक विचार को प्रभावित किया, चार, खगोल व के बारे में उद्धरन, एक, एलबर्ट आइनस्टीन, जहां तक गनित के नियम वास्तविक्ता को संदर्भित करते हैं, वे निश्चित नहीं हैं, और जहां तक वे निश्चित हैं, वे वास्तविक्ता को संदर्भित नहीं करते हैं, यह वास्तविक्ता की हमारी समझ पर प आपस में जुड़े हुए हैं और समान सार्वभोमिक सत्य को प्रतिविम्बित करते हैं। ये संख्याओं के माध्यम से सभी चीजों के अंतरसंबंध में पाइथागोरस के विश्वास को प्रतिद्वनित करता है। यहाँ पाइथागोरस के शीर्ष दस उध्धरन दिये गए हैं। साथ ही उनके अर्थ और महत्व की व्याख्या भी। संख्या रूपों और विचारों का शासक है और देवताओं और राक्षसों का कारण है। व्याख्या। पाइथागोरस का मानना था कि संख्याए ब्रह्मांट के अंतर नहित मूलभूत सिध्धान्त है। यह उध्धरन उनके विचार को दर्शाता है कि अस्तित्व में हर चीज को संख्याओं और उनके संबंधों के माध्यम से समझा जा सकता है। उनके दर्शन में संख्याए भौतेक और आध्यात्मिक दोनों दुनियाओं को नियंतरित करती हैं। उनका मानना था कि आकाश ये पिंडों की गतिविदियां गनितिये संबंधों द्वारा नियंतरित होती हैं। जिससे एक ब्रम्हांडिय सामंजस्य बनता है। 3. जब तक मनुश्य निम्न जीवित प्राणियों का निर्मम विनाशक बना रहेगा। तब तक उसे कभी भी स्वास्थ्य या शांती नहीं मिलेगी। जब तक मनुश्य जानवरों का नरसनहार करेंगे, वे एक दूसरे को मार दालेंगे। व्याख्या पाइथागोरस शाकाहार की वकालत करते थे और सभी जीवित प्राणियों के साथ नेतिक व्यवहार में विश्वास करते थे। यह उद्धरन बताता है कि जानवरों के प्रती हिंसा मनुश्यों के बीच हिंसा और वेमनस्य की व्यापक संस्कृति को दर्शाती है और उसे कायम रखती है। 4. बहुत शब्दों में थोड़ा मत कहो बलकि थोड़े में बहुत बड़ी बात कहो। व्याख्या पाइथा गोरस संचार में संक्षिप्तता और स्पष्टता को महत्व देते थे। यह उद्धरन अनावश्यक वाचालता के विरुद्ध सलाह देता है और भाशन में सटीकता और विचारशीलता के महत्व को दर्शाते हुए। सार्थक विचारों को संक्षिप्त रूप से व्यक्त करने के लिए प्रोचसाहित करता है। 5. सबसे पुराने, सबसे छोटे शब्द, हाँ, और, नहीं, वे हैं जिन पर सबसे अधिक विचार करने की आवशकता है। 6. यह उद्धरन सरल, सीधे निर्णियों के महत्व पर जोड़ देता है। 6. अच्छा प्रदर्शन करके संतुष्ट रहें और दूसरों को आपके बारे में अपनी इच्छा नसार बात करने के लिए छोड़ दे। 7. पाइथागोरस दूसरों की राय के बारे में चिंता करने के बजाए अपने कारियों और गुनों पर ध्यान केंद्रित करने की सलाह देते हैं। 7. सच्छा संतोष ये जानने से मिलता है कि बाहरी मानेता या आलोचना की परवा किये बिना आपने सही काम किया है। 7. सभी चीजों से उपर अपना सम्मान करें। 8. व्याख्या, स्वाबिमान पाइथागोरस दर्शन की आधारशिला है। 8. ये उद्धरन किसी की अखंता और आत्ममूलिय को बनाए रखने के महत्व को रेखांकित करता है। जो व्यक्तिगत विकास और नैतिक जीवन के लिए आवश्यक है। 8. दोस्त सारी बाते साज़ा करते हैं। व्याख्या, पाइथागोरस दोस्ती के गहरे बंधन और संसाधनों और विचारों के सामुदाइक बटवारे में विश्वास करते थे। ये उद्धरन सामुदाइक जीवन और दोस्तों के बीच आपसी सहयोग के पाइथोगोरियन मूल्य पर प्रकाश डालता है। 9. निरर्थक शब्दों से मौन बहतर है, स्पष्टी करण। ये उद्धरन मौन और विचारशील भाषन के मूल्य पर पाइथागोरस के जोड को दर्शाता है। 10. शरीर से मजबूत होने के बजाए आत्मा से मजबूत होने को चुने, व्याख्या। पाइथागोरस ने शारीरिक शक्ती की तुलना में मन और आत्मा के विकास को अधिक महत्वदिया। यह उद्धरन बौदिक और आध्यात्मिक विकास को प्राथमिक्ता देने को प्रोचसाहित करता है। जिसके बारे में उनका मानना था कि यह ज्यान और ज्यान प्राप्त करने की कुन्जी है। ये उद्धरन पाइथागोरियन विचार के प्रमुक पहलूँ को समाहित करते हैं, जिसमें संख्याओं और गणित का महत्व, नैतिक जीवन, साध्गी और स्पष्टता का मूल्य, आत्मसम्मान, मित्रता का महत्व और बौधिक और आध्यात्मिक विकास की खोज शामिल है। पाइथागोरस का ज्यान संतुलित और सार्थक जीवन जीने के लिए कालातीत मार्ग दर्शन प्रदान करते हुए गूंचता रहता है। निशकर्ष, पाइथागोरस एक दूरदर्शी व्यक्ति थे जिनके विचार गनित से आगे बढ़कर संगीत। खगोल विज्ञान और दर्शन के क्षेत्र में प्रवेश कर गए। ब्रह्मान को समझाने के लिए संख्याओं की शक्ति में उनके विश्वास ने अंगिनत पीडियों को प्रभावित किया है। उनके योगदान को भारतिय उदाहरनों और दर्शन से जोड़कर हम उनकी अंतरग्रिष्टी की सार्वभौमिक प्रकृति और संस्कृतियों और युगों में उनकी प्रासमडिक्ता की सराहना कर सकते हैं। धन्यवाद यदि आप हमारी मेहनत की सराहना करते हैं तो कृपया इस पोस्ट को लाइक और शेयर करें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कर दो काल शेयर करें। झाल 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 झाल